जी रादे रादे सौळतने नाय व्लॉग में सुबा सुबा करे डिये सुक्तार में वूंख हुआ लियुक्ताइब संप्राब का इंदी धिन है औरową वूंना गारे में वाज प्णेट कम सरु messy को जो आदा वीरतσι पर सुनी कमी सफ्षी केम हमा यवारलमिश कई reaction देख रहे और चलिए ये मैं बना लेते हूं बनाना शेक दिखाते हूं अपके साथ जी बत सबसे पहले मैं अपने पीहू और पीहू के पापा के लिए बनाओंगी मुझे ना बनाना खाने बिल्कुल भी पसंद निया बहुतीरह होता है जब मुझे कोई प्रशाद होता है या मैं बनाना श क्षेक मैंना पकाते हूं तो लेकिन मुझे बनाना श के söyleyeज़ादा हूर और बनाना खाना खाना पसे नहीं है तो बस और करना मेरा इतना फूडी है उसके लिए कैसे मैनेज करू और बस यहां पे भीगेवे बादाम थे और शेक था देखो पियू ने बनाना शेक पीने से मना कर दिया है पियू खाएगी कॉन्फलेक्स तो मैंने उसके बादाम उसी में डाल दिया है दोनों बच्चे यहीं कड़े वे थे मेरे पास मम्में हम अच्छा रहता है चीनी एकदम नुक्सान देती है तो बस दूद्ध थोड़ा कम लग रहा था तो मैंने दूद्ध जाधा डाल दे कि बच्चे इसके बाहने थोड़ा दूद्ध पी लेगे ती अंदर की क्लीनिंग करने यह बैट जो हम एक्स्रा लगाते हैं और पुरा कम कमरा हमारा जो पैला हुआ है देख सबसे वाब तो बस इसको क्लीन करके फिर में आपसे मिलती हूं क्लीन करके मिलती हूं क्योंकि आप देली देखते हूं मुझे सफाई करते वे तो अभी मैने जो वीडियो का पैटन है वो सूत मीद चेंज करूँ कि मेरे को महनत लगती है तो पोई नहीं देखो मैं तो वीडियो बनाना छोड़ूँगी नहीं क्योंकि जब तक मुझे सक्सेस नहीं मिलेगी ना तो मैं यह काम कर रही हूं मैंनत कर रही हूं को मैं करती रहूंगी तो इसलिए फटाफट हम सफाई करते हैं फिर मैं आपको इसका विफॉर आफटर लुक दिखा दूंगी तो विफॉर तो आप देखी चप्ट हो अब आफटर देखे और रियांश यहां पर खेल रहा है क्योंकि रियांश नहा चुका इसे करके प्रेस करा आपको कांट कर रहा है वहां के टेवल तूंगे दिखाते हैं अज यह वह तो अच्छा है बच लिया पतनी क्या कर रहा था एक तो यह रहा कांच के तुकड़ा इसका भी नीचे फैक्त है यह देखाए कांच के तुकड़े हैं यह वला भी कांच कांच हो गया और यहां से तूटा है बता ने कहां से यही से तूटा है मेरे ख्याल से समझने आ रहा है यह तो रहा जुटह को वह गए बच्चे बस ऐसी हर बस अच्छा है रही आंश को लगी नहीं पच्छे ना बस थोड़ी दिर केला चोड़ों कुछ ना कुछ ऐसा कर देते हैं जिससे मतलब होनी होने से बच गई बहुत तबड़ी आज तो और यह मुझे ना पजीने आ रहे हैं यह भी मेरी खाई तो तो जी में सफाई कर रहे थी पोच्चा लगा रहे थी और देखो पोच्चा मेरा हो गया है और पोच्चा लगा रहे थी यहां पर दोनों बच्चे रहे हैं क्लीन में दूलने के लिए इसको ना ओटो टर्बो क्लीन करूंगी इसको काफी दिन हो गए तो बस कप्ड़े दूल रहे हैं और यह है मेरा नया मैजिक मॉप का पोच्चा बकेट तो थी मेरे पास बड़ यह जब पोच्चा था ना यह खराब हो गया था तो यह बड़ा मास्त हो गया रह दूंट मैं तो दूंट महरे तरह मत दीथा है मेरा man जी आप सब लोगों को पता है योगा 15 अगस्त आ रहा है यानि कि स्वतंत्रता दिवस इंडिपेंडेस जे तो इसलिए दोनों बच्चों की प्रैक्टिस चल रहे है स्कूल में तो वो घर पे भी करते रहते हैं देखा योगा अपने रियांश का आज दिखाया है और मैंने प हमी ने कावी दिन पहले बनाई थी तो मैं नहीं भाला थी इसको वाट मैंने सुचा आज मैं पहन लेती क्यूंकि यह इसका नमकीन जवे बना रहे हूं जो कि मैं हमेशा से आपके साथ रेसिपी शेयर करती हूं मैंने प्याज वली बनाए है इसमें प्याज जाली प्याज बुनने के बाद मैंने बेसिक से मसाले डाल दिये थे हरे मिर्च का बहुत अच्छा टेस्ट आता है तो भी डाल दिया था और पानी डाल दिया और पानी का कोडिक मैंने नमकीन जवे डाल दिये जब तक यह बनता है तो छोटे मोटे किचन के काम निप्टा लेती हूं जैसे की सरसो का तेल यानि की मस्टर्ड ओयल वो आया वा था तो मैंने इसको स्टोर करके रख दिया है और जो बचा है इसको हम तक तो फैला देते हैं इसके बाद आज यह कालीन मैंने दोया था आपने मेरी वीडियो में देखा होगा तो और कालीन पर मैंने चद्दर इसले भी चाहिए कि एकदम कालीन गंदा नहीं होगा बैट शीट पे ही गिरेगा जो भी गिरेगा तो बड़ा मुश्किल है और सब्ची होने वाला है माटर पनीर की सब्ची और सिंपल सी चपाती और वैसे में रायता बना लेती बट तरी अली सब्चे तो देखें किसी को दही चाहिए होगी तो ले सकता है बस सिंपल सा खाना होने माला है चावल बगार में नहीं बनाऊंगी आज मैं बहुत मूटी तो मैं सोच रही हुए चावल तोड़े अवाइट करो कि मिझे चावल बहुत परसंद है और सभी में खड़े तो बस यहां पर सारी तायारी मैंने कर दिया है यह रहे पर आज मैंने ग्रेट कर ली थी ऐसे ही मैंने टमाटर भी ग्रेट कर ले तो टमाटर से यादाया वाव है लहुत अगर है दाल सकते हो लुष मुझे भी विथा देना तो मैं पर दैड़े तो चली इसी तरह रहते हैं मेरे शांगरू एक चम्मच मसाला बर का जिसी तेस्ट भी अच्छा आता है और शाहि पनीर मसाला कि अच्छा लगता है मैंने नोट कर रहे हैं कि आप लोग मेरे vlog नहीं देखते हैं लेकिन कोई नहीं बनाती रहूँगी मेरा पहले से यही कहाना है कि कोई नहीं चलिए छोड़िए अगर मेरे vlogs आपको अच्छे लगते हैं तो प्लीज अपने family के ताथ share कीजिये लाइक कीजिए और वीडियो को जरूर सब्सक्राइब कीजिए यहाँ पर मैंने मलाई डाल दी थी घर की फ्रेश और इसके बाद मलाई को अच्छे से मैश करा और डाल दी थी मटर मटर को अच्छे से थोड़ी देर पकने के लिए रख दिया था फिर पनीर जो कट करके रखे थे वो भी डाल देता है थोड़ा सा मैं पान डालूँगी तरी वला बनाऊँगी सुखी सब्जिया पीव के बलकुल पसंद निकरते मैं बना लेती हूँ बट वो मना करते हैं इसके बाद धनिया साफ करा इतने में तो क्या करते हैं उबाला मार गई तो दो टीटी तक ये हो जाएगा इसके बाद दूद करने के लिए रख रही हूँ और क्या हो रहा है ये नराते और रहते खेल खेलना अब आस सुबह ना मैं दूद कम बॉइल करते हूँ तुकि मैं शाम को बॉइल करते हूँ ना तो जब गरम करने के बाद मुझे दूद किसी को नहीं देना है तो जो मलाई है वो अच्छे से आएगी मलाई का में घीमन आती इसलिए थोड़ा सा सोच के चलना पड़ता है तो थोड़ा सा दूद करम होने के रख दिया है पानी तो मैंना थैली दो के जरूद आते कि इसमें कहीं ना कहीं मलाई या कुछ ना कुछ लगा रह जाता है तो इसलिए आप लोग करते हैं जरूद बताना मुझे आटा गून के रखना है और तिर बन जब अभी सारे साथ साथ बजे भी उखाना मेरा इसलिए बनाके रख दिया देख रहे थी तो कि फिर मुझे बच्चों की स्कूल ड्रेज भी प्रेस करनी है मैंने मशीन लगाई थी कप्रत मेंने सुखाई भी एते हैं तो यहां पर शाम की पूजा की तैयारी आने कर लिए पूजा पर क्याते हैं बगवान जी को मना क्याते हैं आप लोगों ने पू तो यही टाइम सबसे जाधा राई करता है पूजा करनी है तो बस मैं जानी है जो जिफ चमे भगवान को याद कर ले वही पूजा कर टाइम हो जाता है यहां पर शाम के डिनर की आपको पता है तैयारी चली रही है तो आटग उनके रख दिया है बच्चों की फरमाईश है कि कल वो मैकरोनी लेके जाएंगे तो मैकरोनी में रात अभी बॉयल करके रख दूंगे फ्रिज में ताकि सुबह मुझे जाधा देर ना हो कहीं बार द हीं झाइबर तो चप चीपा वला मौसम रहे हिं। तो उसम ना बड़ा मौसम अब भी में इमूटी वाला है बहुत चिप चीपा हो रहा है तो मेरेको बहुत घरमी लग रही है तो बस मैं आ नहाने जा रहें को मैं जाधा तर नहा लेती हूँ क्योंकि इतनी गरमी लग जा नहां के शाम का टाइम में नहां रही थी कुछ बहुत जादा गर्मी उड़ी ती लेकिन बही आ गए और बही आ ने मुझे अपने बच्चे पती इनको लेके जा रही हूं इस बही लेकिन मुझे बुलाने आया है चलते हैं तो जी हम आ गए हैं शिक्खा के घर को लो देखो शिक्खा मुझे देखे हैं चंबा ओगई यह कहां से आ गई है और वो कहते हैं देखो जे ना भाईया है लेकिने से चॉले बढ़े किलाए नी मैं किलाऊंगा वाभी यह इनको तो जोन करके बहुत है कि भाईया के जाए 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 आपर में चिश्मा इनको आ अन्या यहां पर भाईया ले आये हैं चोले बटूरे जो की बहुत दीजादा टेस्टी लग देखने में जल्दी से इसे करम करें चोले जल्दी हाँ यह भी ठूझ जाओ इसका पौन हा रहा है तोले थेस्टी बने बहाई भाईया इस ना शोर में जा रखा है जूले जाद यह काके रख्ते कि छोले जादे, सारे चोले खागा हैं इस तने टेस्टी में बंगाली यह सार ही दिए हैं अब जा रहा है बनाया बनाया थी यह थी नहीं हम आय। चूट वकती हैं तू में दोसे बताऊंगी हैं तो जूसी मताईगे हैं आद खावाँगी तो बस हमें आ गई थी शिखा के घर से और लगा लिया है बिग बॉस तो बिग बॉस अभी फेवरेट चल रहा है क्योंकि इसमें यूट्यूबर्स आए वे हैं अभी शेक यानि की फुकरा इंसान मनीशारानी अलविश यादव तो बस ये लास्ट फिनाले वीक चल रहा है द किन बच्चे को भूक लग गई थी खाना मैं पहले बिना दे थी नहीं अगर मैं शिक्क के घर ना जाती और फुल के सेखने रह गए थे बाकी तो मेरा हो गया था तो बस यहां पे अब गरम अगरम फुल के सेख दूंगी और बिग बहुत सुनते सुनते में ही सब खाम करती रहती हूं दोनों बच्चों की ठीटिंग लगा दूंगी और रुब्र को सॉलाना भब है और क्यकते हैं M procent रिकल मधर मंदे और स्कूल में के लिए कि क्योंकि उनकी प्रेक्टिस चल रहे है ना दोनों ही डdon दान्स प्रोग्राम में तो बस यहां पर प्लेटिंग कर ले थी पीर यांश प्याज नहीं काता है तो उसको प्याज नहीं दीती और मंटर पनेर की सबची और साधे फुल के यही है आज मेरा सिंपल सा लंच तो यहां पर दो नुमत चकुमेद दे आई हूं डान्स करते करते इसके बाद बिक बॉस भी कतम हो गया था मैंने भी खाना का लिया था बस किचन क्लीन रह गई थी एक्चुली मेरी मम्मी ने बोला है पहले भी मम्मी ने बताया था कि जब हम रोटी बनाते हैं तो रोटी के तुरंत बाद गैस साफ नहीं करने चाहिए जो गरम होती है इसल बर्तन होते ही बहुत है जब इतना टाइम का खाना बनता रहता है तो बर्तन तो देख हो होते ही है तो बस तो नहीं भी लगा दितिbnे और कल की तयारी भी कर लीती मैंने और बच्यो को न नहे वाले lunch में, कहते हैं क्या दूंगी, lunch दूंगी, इसलिए मैंने उनके कहने पे macaroni boil करके रख दिया, यह easy रहता है, मैं रात कोई सोच लेतू हुआ, सुबा क्या बना रहा है, तो सुबा सोचना नहीं पड़ता है, तो बस यार, अच्छी लग रहे हैं देखने में macaroni, और मैकरोनी बिल्कुल 100% सूजी की है यह उन्हें लिखा वाए बाकि यह जो भी है मतलब तोड़ा बैस्ट है मुझे ज़्यादा मैदे की चीजे नहीं पसंद आती है कि बच्चे खाएं और यह भी मैं बहुती रियर देती हूँ मतलब की कम ही देना पसंद करती हूँ इसके बाद अब रात को तयारी कर लेंगे कि सुबह मुझे कम काम करना पड़े और रात को मैं अपना जो ड्राइंग रूम है यह मेन साफ कर देती हूँ फिर क्या होता है न सुबह जब मैं उठती हूँ न मुझे ड्राइंग रूम क्लीन नहीं करना पड़ता है नहीं तो फिर मेरी आदत है कि मैं सुबह पहले ड्राइंग रूम ही क्लीन करूंगी फिर किचन में जाती हूँ क्योंकि मैं ज़ाड़ू लगाती हूँ सुबह बासी ज़ाड़ू तो इसलिए मेरे को ये ज़ादा तर रात को ही करके रखती हूँ ये वाला काम क्योंकि बेस्ट रहता है अगर आप रात को निप्टा लोना सारे काम तो सुबह आपका सारा ही काम आसानी से हो जाता है हाडली पांस से दस मिनट लगते हैं जादा टाइम नहीं लगता है ये कालीन भी उठाके रख दूँगी क्योंकि सुबह जाड़ू लगानी होती है फिर सुबह करने पड़ते हैं और अब आती है ड्रेस प्रेस करने की बारी तो सुबह मैंने मेशीन लगाई थी तो सारे कपड़े सुबह गए बट ये वाले मैंने अभी उतारे नहीं है और ड्रेस प्रेस करके मैं सो जाओंगी ये ता मेरा आज का व्लोग कैसा लगा जरूर बताना मिलती हूँ नेक्स्ट व्लोग में बाई बाई